हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं मसाले चने की चाट। चलिए इस रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। मैंने एक प्रेशर कुकर लिया है जिसमें मैंने आधा किलो काले चने लिए हैं, जिनको मैंने ओवरनाइट भिगो दिया था। इसके बाद मैंने तीन गिलास पानी डाला है और वन टीस्पून नमक और आधा टीस्पून हल्दी डालकर ढक्कन लगाकर लो फ्लेम पर 10 से 15 मिनट के लिए पकने रख दिया है। फ्रेंड, मैंने एक कढ़ाई ली है जिसमें मैंने वन फोर्थ कप तेल डाला है। तेल डालने के बाद वन टीस्पून ज़ीरा डाल देना है और उसके बाद वन टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देना है और फिर इन सबों को अच्छे से भून लेना है। लहसुन अदरक भूनने के बाद इसमें हमें बॉईल करे हुए चने ऐड कर देना है और वन टीस्पून chaat masala, one teaspoon ज़ीरा पाउडर, half teaspoon काला नमक और लास्ट में वन टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्चें ऐड कर देनी है। और सारे मसाले डालने के बाद इसमें medium size के चॉप करे हुए टमाटर, medium size की चॉप करी हुई प्याज, तीन हरी मिर्चें चॉप करी हुई और लास्ट में फ्रेश हरा धनिया डालना है। इन सब चीज़ों को डालने के बाद अच्छे से भून लेना है। इन सब चीज़ों को सोते करने के बाद हमें आधा नींबू इसमें ऐड कर देना है। देखिए फ्रेंड, हमारी चना चाट रेडी हो चुकी है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा।